हेलो फ्रेंट्स आज मैं आपको बताने जा रहा हूं कि हुंड़ा यौन का इंटीरियर कैसा दिखता है यह है मॉडुल इरा प्लस यह देख रहे हैं आप लोग उसका डैशबॉर्ड काफी अच्छा मटेरियल है डैशबॉर्ड का कॉलिटी काफी अच्छी है डूल टोन मैं अपको डैशबॉर्ड मिलता है यह पूरा स्पेशेस है काफी स्पेशेस है डैशबॉर्ड बहुत अच्छा है डैशबॉर्ड का ऑल्टो की तरह नहीं है जो चीप दिखता है और फील भी होता है सेंट्रल लेसीवेंट्स दो है मुजिक सिस्टम मैंने सोनी का डलबाया है और यह एसी कंट्रोलर नीचे आपको मिलेगा छोटा सा एक ट्रक्टिकलेटी के लिए बॉक्स जिसमें 12 वोल्ट डीसी आपको मिल जाता है उसमें सिग्रेट लाइटर वगर लगा सकते हैं या फिर चार्जर लगा सकते हैं मेरे पास बेल्किन का चार्जर है और यह आता है गेर नॉप थोड़ा से डिर्टी है मेरा इंटिरियर फ्लॉर माट वगरा जैसे कि अब देख सेकते मैंने स्टेरिंग कवर भी लगाया हुए मैचिंग टुदर क्रीम कलर वीच कलर संशीट काफी अच्छे है एफेक्टिव है साइड रिट्रक्टिबल भी है ग्लव्स बॉक्स भी काफी अच्छा है बड़ा है चार एस इवेंट्स मिलेंगे आपको मारूती की तरह इसमें इंटर्मिटेंट स्पीड नहीं है लो और हाई सिर्फ वह एक ड्रॉबबैक है यह देखिए आप इंस्ट्रुमेंट क्लस्ट मैं आउन करके दिखा देता हूं आपको यह हो गया और कभी सारे लाइट्स वगर आपको दिखेंगे यहां पर काफ़े इंफॉर्मेटिव है और सब कुछ क्लियर दिखता है नीचे देखो कि यह साइड पे तो आपको फ्यूस बॉक्स मिलेगा यह है रिमोट सेंटर लॉक का यह उन्डाइ कंपनी की तरफ से लिया हुआ यह है फ्यूस बॉक्स यहां पर आपको आपके पूरे फ्यूस वगरा मिल जाएंगे लाइट थोड़ी कम है इसलिए एड्जेस्ट करने में दिख्कत आ रही है उसी के नीचे आपको होड रिलीस में मिल जाएगा चलिए दे यह आम रेस्ट पी काफी अच्छा है कमफर्टेबल है अब बात करते हैं बूट बूट स्पेस की तो इसमें काफी अच्छा बूट स्पेस है और टोक के कमपेरिजिन में 216 लिटर्स ऑफ बूट स्पेस कॉस्ट कर्टिंग आपको दिखती है साइड साइड में विल कवर्स लोडिंग लिप थोड़ा ज्यादा है बढ़ाराम से फिट हो जाते तीन बैक्स इस्टेपनी विट फॉर्स्टेट किट एक जैक और कुछ टूल किट्स टायर ओपन करने के लिए साउंड प्रूफिंग वगर बहुत अच्छा है कोई रैटल नॉइज नहीं मिलेगा रैटल नॉइज आपको इसमें तो यह था इंटिरियर डिटेल व्यू यूंडा यान इरब मॉडल का अच्छा लगा तो लाइक और सब्सक्राइब कीजिए